हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल knowledge FataFat में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले UP scholarship 2020-21 बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम कंप्लीट बात करेंगे कि आप अपने UP scholarship का स्टेटस कहाँ से देख सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, UP scholarship का स्टेटस प्रॉपर शो होने लगा है। साथ ही हम बात करेंगे कि आप अपने UP scholarship के Form me correction kaise kar सकते हैं और आपको कैसे पता चलेगा कि आपको अपने Form me correction करना है कि नहीं करना है। जैसा कि बहुत सारे छात्र पूछ रहे थे कमेंट करके, सर स्क्रूटनी रिजल्ट का ऑप्शन नहीं शो कर रहा है, तो क्यों नहीं शो कर रहा है, इसके बारे में बात करेंगे। और साथ ही आपका जो स्टेटस है, आपका Form है कॉलेज लेवल से वेरीफाई हुआ, फॉरवर्ड कर दिया गया है या डिस्ट्रिक्ट लेवल से फॉरवर्ड कर दिया गया है कि नहीं कर दिया गया है, कि आपको scholarship मिलेगी कि नहीं मिलेगी, आप साफ-साफ देख सकते हैं कि आपके Form कहाँ तक पहुँचा है, आपको scholarship मिलने वाली है कि नहीं मिलने वाली है। तो दोस्तों इस वीडियो में कंप्लीट हम पूरा डिटेल में ए टू जेड आपके डाउट क्लियर करने वाले हैं, चाहे आपका स्टेटस कैसे चेक करना है, correction kaise करना है, स्क्रूटनी रिजल्ट का ऑप्शन क्यों नहीं शो हो रहा है, और साथ ही आप अपना कैसे स्टेटस देख सकते हैं कि आपका Form कॉलेज लेवल से और डिस्ट्रिक्ट लेवल से वेरीफाई हो चुका है कि नहीं, क्योंकि जब डिस्ट्रिक्ट लेवल से आपका Form वेरीफाई होता है तभी आपकी scholarship आती है। तो दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए पहले आपको बता देते हैं आपको correction कहाँ से करना है, साथ ही स्टेटस कहाँ से देखना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सिंपली आपको क्रोम ब्राउज़र पर सर्च कर लेना सरकारी जॉब फाइंड डॉट कॉम। जैसे ही आप सर्च करेंगे पहले वाले आइकन पर आपको क्लिक कर देना है। तो आप कुछ इस प्रकार इस इंटरफेस पर पहुंच जाएंगे। तो आपको सिंपली स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। यहाँ पर आप देखिए UP scholarship status 2020-21, यहाँ से स्टेटस चेक कर सकते हैं, या UP scholarship correction form यहाँ से आप तो correction करना है तो आपको correction kaise करना है इसके बारे में पहले हम बता देते हैं, फिर आपका स्टेटस शो हो रहा है तो उसको कैसे देखना है इसके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर सिंपली आपको ग्रे कलर वाले पर UP scholarship correction form पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स आप फिर से एक नए इंटरफेस पर पहुंच जाएंगे। स्क्रॉल करते हुए आपको नीचे आना है। यहाँ पर UP scholarship से रिलेटेड कोई भी अगर अपडेट आती है तो यहाँ पर आपको देखिए शो होगी, आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। यहाँ पर कुछ अपडेट आई हुई है। तो यहाँ पर नीचे देखिए आपको कुछ लिंक दिखाई देंगी। यहाँ पर login for correction pre matric fresh है तो फ्रेश वाले, रिन्यूअल है तो रिन्यूअल अपनी कैटेगरी सिलेक्ट कर लीजिए। Login for correction intermediate, login for correction post matric other than inter, login for post matric other state student, मतलब सबका correction का ऑप्शन ओपन हो चुका है। तो आपको सिंपली अपनी कैटेगरी सिलेक्ट करनी है, फ्रेश है तो फ्रेश पर, रिन्यूअल है तो रिन्यूअल पर। तो मैं आपको करके दिखाने वाला post matric other than inter वालों का मेरा रिन्यूअल है तो मैं रिन्यूअल करके आपको दिखाता हूँ। आपको सिंपली रिन्यूअल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स आप देखिए इस पर आप पहुंच जाएंगे, छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति ऑनलाइन प्रणाली उत्तर प्रदेश। यहाँ पर आप देखिए रिन्यूअल सेलेक्ट किए थे तो आवेदन का प्रकार ऑटोमेटिक फिल किया हुआ आएगा। पाठ्यक्रम का नाम post matric other than inter. तो यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन संख्या भरनी है, date of birth, password, captcha fill करके सबमिट करना है। तो चलिए हम आपको करके दिखाते हैं।
तो फ्रेंड्स आप देखिए जैसे ही सबमिट कर देंगे आप, यहाँ पर सबमिट फिल अप करके सबमिट करेंगे तो आप इस पर पहुँच जाएंगे। यहाँ पर ओपन हो चुका है। आप देखिए नवीनीकरण आवेदन पत्र भरने हेतु विभिन्न चरण, यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको लिंक दिखाई देगी, जो वो स्क्रूटनी रिजल्ट का ऑप्शन था वो गायब हो चुका है। यहाँ पर दे रहा आधार प्रमाणीकरण की स्थिति, डेमोग्राफी प्रमाणीकरण, ओटीपी प्रमाणीकरण, ये सब ग्रीन टिक में आ रहा है, मतलब आपका सब कुछ ठीक ठाक है। अगर फिर भी आपको लगता है कुछ गड़बड़ है तो आवेदन पत्र को संशोधित करें। यहाँ पर लास्ट वाला दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करके आप करेक्शन कर सकते हैं। इसके बाद आपका स्टेटस देखें, यहाँ पर आवेदन पत्र की स्थिति जानने के लिए यहाँ क्लिक करिए। इस पर आप क्लिक करके अपना स्टेटस देख सकते हैं। फिलहाल अभी ये लिंक ओपन नहीं हुई है, कुछ लोगों में ओपन हो गई है। जैसा कि मैं आपको करके दिखा देता हूँ एक बार। आपको रजिस्ट्रेशन करना तो यहाँ पर आवेदन पत्र को संशोधित करे पर कर लेना है। यहाँ पर फिलहाल सब सही सही ठीक है। अगर आपको लग रहा हो कि आपका कुछ गड़बड़ है तो आप करेक्शन करिए, फिर उसके बाद सबमिट करिए। अगर नहीं लग रहा है तो रहने दीजिए, यहाँ से स्टेटस आपका शो होने लगेगा। तो फिलहाल अभी कुछ लोगों का शो हो रहा है, कुछ लोगों का नहीं शो हो रहा है, तो मैं भी करके चेक कर देता हूँ आपको कि कैसे चेक करना। आवेदन पत्र की स्थिति जानने के लिए यहाँ क्लिक करिए, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए मैं जैसे इस पर क्लिक करता हूँ नहीं आ रहा है, मतलब अभी स्टेटस शो नहीं हो रहा है हमारा, बहुत सारे लोगों का शो हो रहा है। तो आप कुछ इस प्रकार चेक कर सकते हो। तो अब हम बात करें, यहाँ जैसे ही आप आवेदन पत्र की स्थिति चेक करेंगे तो आपको साफ-साफ दिखाएगा आपके Form में गलती क्या है, आपका Form कहाँ तक पहुँचा है, मतलब कॉलेज लेवल से फॉरवर्ड कर दिया गया है, डिस्ट्रिक्ट लेवल से फॉरवर्ड कर दिया गया है कि नहीं कर दिया गया है, मतलब किस लेवल तक आपका Form पहुँचा है, ये सब आप आसानी से चेक कर सकते हैं। इससे आपको क्लियर हो जाएगा कि आपकी scholarship आने वाली है कि नहीं आने वाली। जैसा कि आपको पता होगा डिस्ट्रिक्ट लेवल से वेरीफाई होने के बाद आपकी scholarship खाते में आती है। तो आपको पता होगा 25 मार्च से scholarship आना स्टार्ट होगी। तो ये कुछ अपडेट थी दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। और साथ ही मैं आपको एक और न्यूज़ बता ये बता दूं कि अगर आपके Form में कोई गलती है, आपको लग रहा है गलती नहीं है आपके Form में, लेकिन फिर भी एरर शो कर रहा है, तो आप एक एप्लीकेशन लिखिए, अपने टेंथ की मार्कशीट लीजिए, जो एरर आ रहा है उसका फोटोकॉपी निकलवाइए और फर्स्ट ईयर की मार्कशीट लेकर अपने कॉलेज में जमा करिए, आपका सब सही हो जाएगा। तो दोस्तों यही कुछ अपडेट थी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो यार वीडियो को लाइक करके FataFat से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं किसी और एक नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।